Hello everyone, this is Kritika and welcome to our channel Kritika B L L B. Students, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे B L L B fourth semester का पेपर नंबर सिक्स, जो कि हमारा Muslim Law का। स्टूडेंट्स, आज इस इस वीडियो में हम जानेंगे कि Muslim Law का पेपर किस तरह से आता है और किस तरह से हमें उसकी आंसर राइटिंग करनी है जिससे कि हमें मार्क्स अच्छे मिलें, और और भी कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि हमारे आने वाले एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, पूछे जा सकते हैं हमारे एग्ज़ाम में वो क्वेश्चन। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो जल्दी से जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल, चैनल पे हम LLB और BLLB के एग्ज़ाम से रिलेटेड और उनकी आंसर राइटिंग से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस अपलोड करते रहते हैं, ठीक है। इसलिए ये चैनल आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। और आपको बता दें कि अगर आप इस पेपर का pdf चाहते हो तो उसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहां से हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हो इसकी लिंक। और इसी के साथ स्टूडेंट्स आज का वीडियो अपना शुरू करते हैं। तो सेक्शन फर्स्ट में देखते हैं। सेक्शन फर्स्ट में हमारे टोटल टेन क्वेश्चन दिए गए हैं जो कि फोर फोर मार्क्स के हैं। और देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, मुस्लिम कौन है, व्याख्या कीजिए। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। मुस्लिम क्या है, अगर ये क्वेश्चन आता है तो आप इसको सिंपल इसमें बता दीजिएगा कि मुस्लिम कौन-कौन से बन सकते हैं, ठीक है। ऐसा व्यक्ति जो जन्म से मुस्लिम और जिसका पालन पोषण मुस्लिम घर में हुआ, मुस्लिम तरह से हुआ हो। दूसरा है कि जिसके धर्म परिवर्तन करके अगर कोई मुस्लिम बना हो, ठीक है। इस तरह से आप लिख सकते हो। कुछ इनके कर्तव्य हैं जो कि हज, नमाज और रोज़ा, दान, ठीक है, इस तरह के जो ईश्वर में पूर्ण आस्था, ठीक है, इस तरह से आप इनके कर्तव्य लिख सकते हो अगर आता है ये क्वेश्चन तो, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, मुस्लिम विधि के शिया संप्रदाय तथा सुन्नी संप्रदाय की प्रमुख विभिन्नताओं का वर्णन करिए, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर इसमें आता है तो आप लिख सकते हो कि शिया संप्रदाय के लोग कौन-कौन से हैं जिन्होंने खलीफा के पद को निर्वाचन से भरा, ठीक है। और क्या कि दूसरा है आपके जैसे कि सॉरी निर्वाचन से नहीं भरा था इन्होंने, उत्तराधिकार के द्वारा भरा गया था, ठीक है, इनके द्वारा। और सुन्नी संप्रदाय के लोग वे हैं जिन्होंने इनका क्या है कि निर्वाचन के द्वारा भरा भरा था और इन्होंने अबू बकर को अपना पहला खलीफा चुना था और शिया संप्रदाय के लोगों ने अली को पहला खलीफा चुना था, ठीक है। इस तरह से आप इनमें अंतर भी लिख सकते हो कि क्या है दो तीन चीज़ों पे, जैसे विवाह में क्या डिफरेंस है इन दोनों में, ठीक है, और तलाक को लेकर के दोनों के बीच में क्या अंतर है। इस तरह से कई पॉइंट्स आप लिख सकते हो, ठीक है। महर से रिलेटेड क्या पॉइंट्स है, मतलब क्या डिफरेंस है इनके बीच में, ठीक है। इस तरह से इनकी विभिन्नता लिख सकते हो। लॉन्ग में आता है तो बहुत ही अच्छा आप लिख सकते हो, शॉर्ट में आता है तो सिंपल वर्ड्स में, सिंपल कुछ पॉइंट्स में लिख दीजिएगा, क्योंकि अगर ज़्यादा आप इसमें लिखने के लिए तो बहुत कुछ है इस पेपर में, इस क्वेश्चन में, लेकिन आप ज़्यादा लिखते हो तो चार नंबर का क्वेश्चन है, आपको इसमें चार नंबर से ज़्यादा आंसर, ज़्यादा नंबर थोड़ा ना मिल जाएंगे, तो इसलिए कम से कम इतना लिखो कि उसमें चार नंबर मिल जाए और उससे ज़्यादा मत लिखो, क्योंकि आपके आपके लिए करने के लिए चार लॉन्ग क्वेश्चन भी हैं। अगर आप शॉर्ट क्वेश्चन में इतना ज़्यादा टाइम दोगे तो आपका लॉन्ग क्वेश्चन छूट जाएगा, जो कि पंद्रह मार्क्स के हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मुस्लिम विधि, मुस्लिम और हिंदू विवाह में क्या अंतर है? ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, आप इसको आता, आता भी होगा आपको, ठीक है। हिंदू विधि हम लोग पढ़ के आए हैं, मुस्लिम विधि में, मुस्लिम विधि और हिंदू विधि में क्या अंतर है विवाह को लेकर के आप इसमें बता सकते हो। सबसे इम्पॉर्टेंट, मोस्ट इम्पॉर्टेंट तो अंतर यही है कि मुस्लिम विवाह जो एक संविदा है और हिंदू विवाह एक संस्कार है, ठीक है। और भी कई डिफरेंस हैं, आप उनको लिख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पति द्वारा पत्नी को मेहर का भुगतान न किए जाने पर उसे क्या-क्या उपचार हैं, ठीक है। मेहर से रिलेटेड कोई ना कोई शॉर्ट क्वेश्चन जरूर आता है, तो आप इनको, इन टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। जैसे इसमें उपचार पूछा गया, आप उपचार पॉइंट में बता सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मुस्लिम विवाह के अंतर्गत वैवाहिक असमर्थता से आप क्या समझते हैं, ठीक है। मुस्लिम विवाह में वैवाहिक असमर्थता कौन-कौन सी हैं, ठीक है, आपको पता भी होगा और नहीं भी पता है तो आप कमेंट में हमें पूछ लीजिएगा। हम इसका पेपर आज चाहें तो हम इसका पेपर सॉल्व करके आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर देंगे, ठीक है। आप वहाँ से इसका सॉल्व पेपर डाउनलोड कर लेना। नेक्स्ट उसकी लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, ठीक है। एफ नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें तो इसमें पूछा गया है कि मुस्लिम विधि के अंतर्गत तलाक के विभिन्न प्रकार क्या हैं, ठीक है। तलाक से रिलेटेड कोई ना कोई शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन जरूर पूछा गया है, ठीक है, पूछा जाता है, ठीक है। जैसे कि मुस्लिम विधि के तलाक के प्रकार कौन-कौन से हैं, ठीक है, तो आप बता सकते हो कौन-कौन से तलाक के प्रकार हैं, तलाक उल सुन्नत, तलाक उल विद्दत, ठीक है, आप इन इनको बता सकते हो। और तलाक उल सुन्नत भी आप, आपका दो तरीके का होता है, तलाक हसन और तलाक हसन, ठीक है। आप इस तरह से डायग्राम भी बना सकते हो। शॉर्ट में आप पहले छो-, छोटा सा डायग्राम बनाइएगा और फिर इसमें पॉइंट में लिख दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अ, हक सुफा क्या है, ठीक है। हक सुफा वही पूर्व क्रय अधिकार क्या है। अगर ये क्वेश्चन आता है तो आप इसमें ज़्यादा नहीं लिखना है, आपको एक डेफिनेशन आपको लिख देनी है हक सुफा की, जो क्या कि काफ़ी राइटर्स ने बताया है अभी ये, ठीक है। एक हिदाया की भी डेफिनेशन है, ठीक है, इसकी डेफिनेशन आपको लिख देनी है। और क्या कि और इसमें अगर कोई केस अगर आ रहा हो तो केस शॉर्ट में छोटा सा लिखिए, वरना केस ज़्यादा ना लिखिएगा, सिर्फ आप इसकी डेफिनेशन लिख दीजिएगा और इसको समझ एक, एक इसकी नोट लिख दीजिएगा इसके ऊपर एक छोटा सा, एक कम से कम एक पेज का हो जाए वो। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मुतवली के क्या-क्या अधिकार हैं, ठीक है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जब हम वक्फ करते हैं तो उसके लिए एक मुतवली नियुक्त किया जाता है, ठीक है, जो कि उसका प्रबंधन करता है, देख रेख करता है, ठीक है, उस संपत्ति का। तो उसको कुछ राइट भी दिए गए होते हैं कि क्या-क्या राइट्स होते हैं, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसमें कि उसको संपत्ति का रख रखाव करने का अधिकार होता है, वेतन पाने का अधिकार होता है, ठीक है। कोई अगर विपत्ति आपत्ति आ जाए तो उसको संपत्ति को बेचने का या अंतरण करने का, हस्तांतरण करने का भी अधिकार होता है, ठीक है। और वह चाहे तो न्यायालय से, न्यायालय के माध्यम से अपना वेतन भी बढ़वा सकता है, लेकिन क्या कि एक।
एक बटे दस भाग से वो अधिक नहीं वेतन करवा सकता है, ठीक है। इस तरह से हम अपना आंसर कर सकते हैं अगर आ जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। मुतवली कौन होता है, अगर ये क्वेश्चन आता है आप इसको आसानी से कर सकते हो, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आई नंबर, इसमें आप पूछा गया है कि अभिकरण क्या है, ठीक है। अभिकरण अभिस्वीकृति, जैसा कि आप लोग जानते हो कि जब कोई मुस्लिम विधि में जब कोई पिता, ठीक है, जब कोई पुरुष किसी ऐसे बच्चे को जो अपने बारे में कुछ बोल सकता है, ठीक है, उसको या बोलता है कि यह हमारा पुत्र है, ठीक है, तो वो क्या होता है, उसको अभिस्वीकृति करता है, उसको क्या प्रदान करता है, अभिस्वीकृति प्रदान करता है। बशर्ते इसमें शर्त यह है कि वो जो बच्चा हो किसी का अधर्मज संतान ना हो, ठीक है, उसका जो पितृत्व है वो अज्ञात हो, यानी किसी को उसका पिता ना कहा जाता हो। दूसरा पॉइंट है कि उनकी आयु जो है इस तरह से हो कि बेटा और बाप लगे वो, ठीक है। नेक्स्ट है कि जो अगर बे, बेटा बोल सकता है उनका जो जिसको अभी स्वीकृति दी जा रही है तो क्या है कि वो बता सके कि ये हमारे पिता है, तो इस तरह से अभी स्वीकृति की जाती है, ठीक है। और इसमें आप डेफिनेशन दे सकते हो, हिदायत की बहुत अच्छी डेफिनेशन है, आप डेफिनेशन देख सकते हो और उसके बारे में देख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका वसीयत तथा हिबा में क्या अंतर है, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। आप लोग जानते भी हो वसीयत सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट तो यही अंतर है जो कि हम आपको बता दें कि वसीयत का तुरंत आंतरण नहीं होता, हिबा का तुरंत आंतरण हो जाता है। और उसमें हिबा में वस्तु का जो हिबा हिबा किया जा रहा है, दान किया जा रहा है, उसका तुरंत क्या है कि अस्तित्व में होना, उस समय दान के समय में अस्तित्व में होना आवश्यक है, लेकिन इसमें अस्तित्व में होना, वसीयत में अस्तित्व में होना आवश्यक नहीं। इस तरह से बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, आप इनको लिख सकते हो, सभी डिफरेंस तो यहाँ बताना पॉसिबल नहीं है। इसका क्या कि अगर आपको इसका डिस्कशन चाहिए पेपर का तो फिर इसके ऊपर हम वीडियोस बना सकते हैं, ठीक है। आप कमेंट में बताइएगा अगर कोई प्रॉब्लम हो अगर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लॉन्ग क्वेश्चन में देखते हैं कि लॉन्ग क्वेश्चन किस किस तरह से पूछे जाएंगे हमारे एग्जाम में और कौन कौन से हैं जो कि रिपीट हो सकते हैं। पहला है क्वेश्चन, मुस्लिम विधि के विभिन्न स्रोतों का वर्णन करिए, ठीक है। मुस्लिम विधि के स्रोत कौन कौन से हैं, जैसे कि हम लोग जानते हैं प्राइमरी सोर्स है हमारे, जो कि प्राथमिक सोर्स, सेकेंडरी सोर्स, सोर्स, ठीक है, में जो कि हमारे आधुनिक सोर्स हैं, ठीक है। आप इनको लिख सकते हो, कुरान, सुन्नत, हदीस, इज्मा, कयास, इनको लिख सकते हो, इनसे रिलेटेड केस लिख सकते हो, ठीक है। और अगर आपको इसमें मुस्लिम विधि में मार्क्स अच्छे पाने हैं तो आप इसमें केस और जो कोई फेमस राइटर हैं, वो जूरिस्ट हैं, उनकी डेफिनेशन लिख सकते हो। इनके कुरान की आपको कुछ अगर आयतें वगैरह लर्न है तो आप कुरान की कुछ आयतें वगैरह लिख सकते हो, ठीक है। किस कुरान में, कुरान में क्या कहा गया है। इस तरह से अगर आप मुस्लिम पे, मुस्लिम विधि का पेपर करते हो तो आपके हंड्रेड परसेंट आपके बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मुस्लिम विधि के प्रमुख संप्रदाय का वर्णन करिए। ये क्वेश्चन आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे रिलेटेड इस तरह से कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। टॉपिक ये हुआ, बस क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा देगा। जैसे कि इसमें पूछा गया है मुस्लिम विधि के प्रमुख संप्रदाय का वर्णन करिए। आप लोग जानते हैं कि सुन्नी और शिया दो प्रमुख संप्रदाय हैं, ठीक है। और इनसे इनसे ये भी पूछ सकता है सुन्नी और शिया संप्रदाय क्या है, ठीक है, इनके बीच में अंतर बताइए, लॉन्ग क्वेश्चन में पूछ सकता है। या कुछ पूछ लिए कि सुन्नी संप्रदाय क्या है, इसका वर्णन करिए, शिया संप्रदाय क्या है, इसका वर्णन करिए। तो ये आप बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा कि ये कौन-कौन से संप्रदाय हैं, ठीक है, इनके अंदर क्या क्या है, इनके इनमें क्या क्या है, इनके भी अंदर भी काफ़ी भाग हैं, ठीक है, उप संप्रदाय हैं, आप उसको अच्छे से पढ़िएगा। इनमें केस जो हैं, केस को आप अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मुस्लिम विधि के अंतर्गत मान्य विवाह की आवश्यक क्या कि मान्य विवाह की आवश्यकताओं का वर्णन करिए। स्टूडेंट्स, मुस्लिम विवाह से रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर बनता है, ठीक है, कि इस, जैसे इस तरह से इसमें पूछ लिया गया मुस्लिम विवाह की आवश्यक, क्या कि मान्य विवाह के लिए जो आवश्यक शर्तें हैं वो कौन-कौन सी आपको बतानी है इसमें, ठीक है। और जैसे कि मुस्लिम विवाह क्या है, जिसको हम निकाह बोलते हैं, निकाह क्या है उसकी परिभाषा लिखिए, उसकी प्रकृति लिखिए, ठीक है। या पूछ लेगा हिंदू विवाह और मुस्लिम विवाह में अंतर बताइए, या इस तरह से क्वेश्चन पूछ लेगा कि क्या मुस्लिम विवाह एक, क्या कि क्या मुस्लिम विवाह एक विवाह संस्कार है या एक कोई संविदा है, ठीक है, इस तरह से कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका मेहर, ठीक है, मेहर से, मेहर से आप क्या समझते हैं, मेहर के विभिन्न प्रकार बताइए, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। मेहर या भरण पोषण से रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन आता है, तो आप इन दोनों टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो जैसे कि इसमें मेहर के बारे में बताया गया है, आप इसमें मेहर की सिंपल डेफिनेशन दे सकते हो और मेहर के जितने प्रकार हैं जो कि आप जानते हो, ठीक है, निश्चित मेहर और क्या कि अनिश्चित मेहर जो कि है, ठीक है, निश्चित मेहर, उचित मेहर, ठीक है, जो भी है आप इनको इस तरह से लिख सकते हो, ठीक है। इनके, इनके अंदर केस ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि आप केस अगर लिखोगे तो आपके मार्क्स बहुत अच्छे आएंगे, ठीक है, इसलिए आप कुछ केस अच्छे से लर्न कर लीजिएगा उनको एकदम, ठीक है। सी नंबर देखते हैं, सी सेक्शन में हमारा क्या है कि टोटल इसमें भी चार क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है, जो कि जैसे कि पहला है मुस्लिम विवाह विच्छेद अधिनियम उन्नीस सौ उनतालीस द्वारा किन आधारों पर पत्नी तलाक के लिए आवेदन कर सकती है, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन आपका आ जाएगा आपके एग्जाम में तो आपको सिंपल बताना है कि मुस्लिम विवाह विच्छेद अधिनियम क्या है, जब ये अधिनियम आया था तो कौन-कौन से आधार थे जिन आधारों पर एक महिला तलाक, मुस्लिम महिला तलाक के लिए आवेदन कर सकती थी, और इस अधिनियम के आने के बाद कौन-कौन से और नए आधार जुड़े हैं जिससे कि एक मुस्लिम महिला, अ, क्या कि, अ, तलाक के लिए आवेदन कर सकती है, ठीक है। और स्टूडेंट मैं और भी बता दूं आपको इसमें कि, अ, मुस्लिम विवाह विच्छेद से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लेता है कि मुस्लिम विवाह विच्छेद क्या है, मुस्लिम विवाह विच्छेद के कई तरीके, जैसे कि पत्नी के द्वारा विवाह विच्छेद का तरीके, पति के द्वारा विवाह विच्छेद, न्यायालय के द्वारा विवाह विच्छेद जो कि अधिनियम के द्वारा किया जाता है, ठीक है, और ये और पारस्परिक सहमति से विवाह विच्छेद, ये कई तरीके हैं, ये भी पूछ सकता है, ठीक है।
और इस तरह से अगर आता है आपके एग्ज़ाम में तो आप आसानी से कर सकते हो, ठीक है। इसलिए इनको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। विवाह विच्छेद टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन नंबर आपका कि विवाह विच्छेद के बाद मुस्लिम पत्नी के भरण पोषण के अधिकारी है, अधिकारी, सॉरी सॉरी एक मिनट को, विवाह विवाह विच्छेद के बाद मुस्लिम पत्नी के भरण पोषण के अधिकारों का वर्णन करिए, ठीक है। जब मुस्लिम मुस्लिम विधि में क्या है कि जब विवाह विच्छेद हो जाता है तो पत्नी को भरण पोषण देने के क्या आधार हैं, ठीक है, क्या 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 अधिकार हैं, पत्नी को भरण पोषण कहाँ से प्राप्त होगा, ठीक है, आपको इसका वर्णन करना है। जैसे कि आप सभी लोग जानते हो कि मुस्लिम विवाह में सिर्फ इद्दत काल तक ही भरण पोषण दिया जाता है, उसके बाद पति की कोई लायबिलिटी नहीं होती है, ठीक है, और पत्नी को क्या कि वक्फ बोर्ड या उसके रिश्तेदारों के द्वारा ही भरण पोषण दिया जाता है, ठीक है। तो आप इसको लिख सकते हो शाहबानो, जैसा कि आप सभी लोग जानते हो शाहबानो का केसेस में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हिबा से आप क्या समझते हो, ठीक है, और हिबा की एक वैध शर्तों का उल्लेख करिए, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछली बार हिबा से रिलेटेड क्वेश्चन आया था, ठीक है, और आपके इस क्वेश्चन में भी आया है, इस पेपर में भी, इसलिए आप जैसे कि इसको पढ़ सकते हो, बस इसमें चेंज इतना हो जाएगा। जैसे हिबा की, हिबा का अर्थ क्या है, हिबा की परिभाषा, हिबा से आप क्या समझते हो, स्टार्टिंग स्टार्टिंग का इतना ही क्वेश्चन रहेगा, लास्ट में बस आपका चेंज हो जाएगा। जैसे कि इस पेपर में पूछ लिया गया है कि वैध हिबा की आवश्यक शर्तें बताइए, ठीक है। कभी कभी इस तरह से भी आ जाता है, पिछली बार आया था कि हिबा के कह के उन आधारों का बताइए, उस समय उन परिस्थितियों को बताइए जब हिबा में वस्तु का दान करना आवश्यक नहीं होता है, ठीक है। इसमें आपका हिबा से हिबा के पूछ सकता है कि हिबा के जिसको किया जाता है तो उसके क्या कि शर्तें क्या क्या हैं, ठीक है। इस तरह से काफ़ी क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। तो हिबा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जितने भी पॉइंट्स बन रहे हैं इससे रिलेटेड आप उनको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, कोई ना कोई ज़रूर पूछा जाएगा लॉन्ग और शॉर्ट में आपसे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका वसीयत से आप क्या समझते हैं, मुस्लिम विधि के अंतर्गत वसीयत रद्द करने के विभिन्न तरीकों का वर्णन करिए, ठीक है। आप ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछली बार इससे भी रिलेटेड आया था क्वेश्चन, ठीक है। इस तरह से अगर आप आपके आता है एग्जाम में क्वेश्चन, और ये भी आ सकता है कि वसीयत की प्रकृति क्या है, ठीक है, और वसीयत की आवश्यक शर्तें कौन-कौन सी हैं, ठीक है, आवश्यक तत्व क्या है। तो इस तरह से अगर आप आता है आपके एग्ज़ाम में तो आप इनको अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है। हम्म। चलिए स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही, ठीक है। और हम्म, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है इस वीडियो में, ठीक है, कोई क्वेश्चन है आपका, तो आप कमेंट में हमसे पूछ सकते हो, ठीक है, और हम आपको ज़रूर रिप्लाई करेंगे, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।